नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं पर तुहार टोटके अगर आप हमसे अभी अभी जुड़े हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पसंद आए तब वीडियो को लाइक करें मेस रासी वालों आखिर आपके ही खुशियों पर नजर क्यों लगती है क्या आपने कभी सोचा है आज हम आपको बताएंगे कुछ कड़वी सच्चाई लेकिन खुबसूरत सच भी है तो चलिए वीडियो के अंतक बने रहें और यह प्रेडिक्शन चैनल रासी पर आधारित ह मेस रासी आपके अंदर बहुत सारी इनरजी होती है आगे बढ़ने का काबिलियत होता है और आपके स्वामी है मंगल देव अब यहाँ पर सुर्य और सनी दोनों की अगर हम बात करें तो चलिए हम बात मेस के बारे में बात करेंगे लेकिन आप सबसे पहले तो यह जान ले कि मेस रासी वाले जो होते हैं बहुत बुद्धिमान तो होते हैं बहुत दिमाग के ब्रेन के सार्प होते हैं लेकिन कमजोरी क्या होता है और इस्थिर दिमाग वैसे तो दिमाग तेज होने के साथ और इस्थिर यानि चंचलता भरी भी होती है और यह चंचलता इनके बच बच्छों में लोगों के जान लेकिन में सुरासी वालों की बाती जुदा है अपनी मा के लाडले होते हैं और मास एक अच्छा खासा इन्हें लगाव भी होता है लेकिन होता क्या है tension तु तबाती है जब आपके मन की चंचलता को कोई भुना ले जाए आपके जीवन वैसे तो आप अपनी सेक्रेट किसी से सेर नहीं करते इस मामले में आप बहुत बुद्धिमान होते हैं, बहुत ज़्यादा इस मामले में आप सोच से परे तक भी जा सकते हैं कोई भी आपके गुपत बातों को नहीं आपसे भेद नहीं ले सकता लेकिन कभी कभी क्या होता है हम excited होकर खुसी में कहते हैं ना खुसी में वचन नहीं देना चाहिए तो ये चीजें मेसरासी वालों से हो जाती है और एक बर जिससे वादा कर लेते हैं निभाना है तो निभाना है दूसरी तरफ इनके दोस्त वैसे तो बहुत होते हैं लेकिन जो एक इनका फ्रेंड सरकिल वह बहुत बड़ा है लेकिन उसमें से भी जिनके साथ ये अपनी बाते सेयर करते हैं वह सरकिल थोड़ा चोटा होता है क्योंकि सब के साथ दिल के बाते करना इन्हें पसंद नहीं थोरे जब ये टीनेज में आते हैं तो इनके अंदर का जो बिंदास पंथा वो कहीं लगता है खो जाता है वैसे तो एकदम से नहीं खोता लेकिन फिर भी थोरे से सांथ सांथ रहने लगते हैं थोरे मन की चीजें इन्हें लगता है जैसे बहुत टेंसर में प्रेसर में आ जाते हैं अपने लाइफ को बेहतर बनाने अब यठा यहां पर ही चंचलता इन्हें ज्यादा प्रेसां करती है बच्पन तक तो ठीक है दिरे-दिरे चीजें बहतर हो रही है लिकिन जब टीनेज में आके यह चंच और चाहते हैं पहुंच कहीं और जाते हैं लेकिन आज हमारा टॉपिक कुछ और है आपके खुसियों पर नजर क्यों लगती है देखे चंचलता बहुत है और इस चंचलता के कारण आप खुस रहते हैं प्रसन रहते हैं चहकते हैं सब के साथ बिंदास होकर रहते हैं तकलीफ वैसे तो अपनों के लिए प्यार को जादा होता है और अपनों की जब बारी आती है तो ये अपने दुखदर्द भूल जाते हैं और तब वैसे तो हम आपकी रिस्तों में गाठे नहीं डालेंगे लेकिन हम आपको थोरे से हिंट्स जरूर देंगे अगर सम्हलना चाहते हैं तो समल जाईएगा नहीं चाहते तो आपकी मर्ची तो यहाँ पर क्या होता है ना आप बिंदास होके अपने अपके जो दिल में बसते हैं उसे सिर्फ दिल में रहने देते हैं आप समझ रहे होंगे जो दिल में है वो दिल में है लेकिन आप दिखावा कहां कर रहे हैं आप आप सोव कहां कर रहे हैं आप लोगों पर कहां जाननी उचावर कर रहे हैं जो आसपास है तो दिल के लोग जो दिल में बसते हैं उनको फिर क्यों छोड़ते हैं वही आपके सपनों को साकार करने के लिए आपको आगे बढ़ने के लिए आपका हिम्मत बढ़ाने के लिए दि खटकता है खटकता इसलिए नहीं है कि आप दिल में बसने वालों को छोड़कर आसपास के लोगों पर ध्यान दे रहें खटकता इसलिए है आप इतने खुस क्यों है साथ उन्हें पता नहीं कि खुसी का कारण कुछ नहीं है सिर्फ अपने गम को भुला कर आपको आपके कि वैसे गलत फहमी दूसरों को होना अच्छी बात है क्योंकि तकलिफ हैं किसी से नहीं कहनी चाहिए लेकिन फिर भी अगर आप ज्यादा परसंद रहते हैं ज्यादा खुस रहते हैं तो यकिन मानिये लोग सोचेंगे अरे इतना खुस है इसके पास तो बहुत पैसे होंग क्योंकि लोग आपको छूटे सपने दिखा के कहीं फसा देंगे लोग आपको कहीं न कहीं बरगला देंगे और इतना रोना रोएंगे कि आपको लगेगा सच में इन्हें तकलिफ है पर ऐसा होगा नहीं ऐसे में जो दिल में रहने वाले हैं इन्हें महत्तु दें और बाकि जो को समझे तभी आप बेहतर कर पाएंगे अब आप सोचेंगे इतनी सारी बाते हो गई चंचलता को कम करने का उपाय तो हमने कहा ही नहीं तो देखे चंचलता तो होती है जाना कहीं और चाहते हैं पहुँच कहीं और जाते हैं करना कुछ और चाहते हैं कर कुछ और बैठते हैं इसलिए तो हम कहते हैं आपकी खुसियों को सायद नजर लग जाती है और आपको पता भी नहीं चलता और क्यों लगती है इसको कैसे ठीक करें सबसे पहली बात तो आपको सलाह लेकर एक मोती पहनना चाहिए अगर मुंगा सूट करें तो जरूर पहने सलाह लेकर लेकिन सलाह लेकर याद रखिए नजर दोस तांत्रिक किया है चोट चपेट दुरगटना हर एक चीज से बचाता है मुंगा पर सलाह लेकर पहनिएगा नहीं तो अगर सलाह बिना लिए पहनते हैं तो फिर दिक्कत भी आ सकती है तो सलाह लेकर पहने अब हम थोड़ा और आगे बढ़ें तो आपको रोज सुभा भगवान सूरी को जरूर पढ़नाम करना चाहिए उनके सामने गैतरी मंत्र का जब करें तो ज़्यादा अच्छा है भगवान सूरी को पढ़नाम करने से एक तो सूरी जो आपका भाग्योदय करते हैं आप में एक पॉज़ाटिव उर्जा आती रहेगी आपका भाग्योदय होता रहेगा और भगवान सूरी की किर्पा तो आप पर मिलेगी अब यहां से जब आप सूरी होगवान के सामने हाथ जोड़ेंगे गैतरी मंत्र पढ़ेंगे तो आपका जो पॉज़ेटिव एनरजी है वो बढ़ेगा आप में जो उर्जा का लेबल है जिसके लिए आप जाने जाते हैं वो बढ़ेगा आपका मन भी सही दिसा में चलने लगेगा और फिर भटकाओ भी नहीं होगा आप भटकाओ से भी बचे रहेंगे अब यहाँ पर कुछ चीजे हाथों से निकलती भी इसलिए नजराती है क्योंकि मंगल देव आपके रहसी के स्वामी है और मंगल ग्रहों में सबसे ज़्यादा सक्ति साली भी माना जाता है और इसके साथ ही यहाँ पर होता क्या है मंगल ग्रहों की सेना पती ग्रह है और मंगल बैक्ति को सासी भी बनाता है आपका आत्मे विस्वास भी बढ़ाता है आपका एनर्जी लेवल भी बढ़ाता है कर्ज, भूमी, सेना, उच्चिपद, मंगल से ही मिलता है इसलिए तो आप सफलता आसानी से प्राप कर लेते हैं पर यहां पर जैसे हमने कहा आपको सलाह लेकर एक मुंगा जरु धारन करना चाहिए लेकिन आम तोर पर देखा गया है कि आपके जीवन में मंगल थोड़ा दवाब पैदा करता है थोड़ा भार रहता है थोड़ा प्रेसर होता है चीजों को लेकर रिस्तों को लेकर दरहसर मंगल अगर खराब हो जाए ना या फिर जिसे हम मंगल भारी होना कहते हैं तो थोड़ी दिकत बढ़ जाती है वैसे तो मेसरासी का स्वामी मंगल है इसलिए सामाने तोर पर मंगल भारी नहीं होता, खराब नहीं होता, लेकिन फिर भी अगर संभावना बन जाए, तब ऐसी दसा में होता क्या है? आपका स्वास्त खराब कर देता है, दुरगटना की संभावना बन जाती है, ओपरेशन जैसी चीजें होने लगती है जीवन में चोट चपेट की नौबत भी आ जाती है, अगर मंगल भारी हो तो, अगर मंगल लगे आपको की दिक्कत दे रहा है, आप मेश रासी के हैं, चीजें इधर की उधर हो रही है, अब हमने सोचेंगे कि हमने टॉपिक कुछार रखा था तो मंगल पे कहा से चलाए, देखे हमने चुकि आपको कहा कि जीवन में ज्यादा बाधा आया, ज्यादा लगे कि जीवन जैसे रुक्सी गई है, कोई अवरोध है, कोई बहुत बड़ा प्रेसर है, तब ऐसे में आप मंगल को ठीक करें, करेंगे कैसे? हनुमान जी को हर मंगलवार के दिन पान के पत्ते पर थोरा सा सिंदूर रखकर अरफित करें, अगर आप महिला हैं, तो लाल पुस्प अरफित कीजिएगा, महिलाएं सिंदूर अरफित नहीं करेंगे, फिर देखिए जीवन में कैसे चमतकार होता है, सब कुछ बेहतर होता चला जाता है, और आप बिलकुल हलका महसूस करते हैं, एक दम से पावन, हम आप से बिदा लेते हैं, हर हर महादेव